नमस्कार, मैं मिथुन स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने online platform back to book में, जहां पे मैं आज आप लोगों के लिए एक अलग टॉपिक लेके आया हूं और इस टॉपिक में जो है राष्ट्रपति से जुड़े टॉप 50 एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन बताने जा रहा हूं, जो सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि आप लोगों को पता है कि जितने भी एग्जाम होते हैं वो लगभग सभी एग्जाम में राष्ट्रपति से जुड़े एक या दो क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। ठीक है, तो इसलिए मैं इस वीडियो को लाया हूं। और इस वीडियो की सबसे खास बात यह है कि यदि आप लोग एक बार इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं ध्यान से, तो आपको बिना रट्टा मारे सभी क्वेश्चन याद हो जाएंगे। ठीक है, इसलिए आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा, और अगर पसंद नहीं आए तो आप वीडियो को डिसलाइक कर सकते हैं। और यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है कि इसमें पूछा गया है कि संविधान के किस भाग में राष्ट्रपति के बारे में उल्लेख किया गया है। ठीक है, तो देखिए भारत के संविधान में टोटल जो भाग है वो 22 है। ठीक है, और इसमें जो भाग 5 है ये ये बताता है इसमें राष्ट्रपति के बारे में उल्लेख किया गया है। ठीक है, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। और भाग 1 जो है वो संघ एवं उसका राज्य क्षेत्र के बारे में बताता है। भाग 2 जो है वो भारत के नागरिकता के बारे में बताता है, यानी <clears throat> Bharat की नागरिकता किसको मिलेगा और किस आधार पे मिलेगा, इसका उल्लेख जो है वो भाग 2 बताता है। और भाग 3 जो है वो मौलिक अधिकार के बारे में बताता है। और राष्ट्रपति के बारे में उल्लेख जो है वो भाग 5 में है, यानी इसका right answer option number D. Next question देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि भारत के संविधान के तहत भारत का एक राष्ट्रपति होगा, तो इसका उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है। तो भारत के संविधान के तहत भारत का एक राष्ट्रपति होगा और इसका उल्लेख जो है वो आर्टिकल 52 बताता है। ठीक है, यानी भाग 5 के आर्टिकल 52 में यह बताया गया है कि भारत के संविधान के तहत भारत में एक राष्ट्रपति होगा। और जो नेक्स्ट आर्टिकल जो है option number B C D, यानी आर्टिकल 55, 56, 58, इसके बारे में आगे का क्वेश्चन में बताऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए न्यूनतम उम्र सीमा कितनी होती है। तो राष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए न्यूनतम उम्र सीमा 35 ईयर्स होती है। ठीक है, और 30 ईयर्स जो है वो राज्यसभा राज्यसभा के सदस्य की न्यूनतम उम्र सीमा है। 25 जो है वो लोकसभा के सदस्य यानी पीएम बनने के लिए न्यूनतम उम्र सीमा 25 है और राष्ट्रपति के लिए 35 हो गया। और 18 ईयर्स के बारे में जान रहे हैं कि 18 ईयर्स जो है वो मतदान करने के लिए न्यूनतम जो उम्र सीमा है वो 18 साल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति चुने जाने के लिए योग्यताओं का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है। ठीक है, तो देखिए मैं वीडियो के स्टार्ट में आप लोगों को बोला हूँ कि इस वीडियो में आपको ऐसा मिलेगा, लिंक करके बताऊंगा कि आप लोग को आसानी से क्वेश्चन, सारा क्वेश्चन याद हो जाएंगे। तो देखिए पिछला क्वेश्चन जैसे था कि 35 ईयर्स मिनिमम एज था, यानी वो योग्यता के अंतर्गत आएगा। तो योग्यता जो है उसका किस आर्टिकल में उसका उल्लेख किया गया है, तो आर्टिकल जो है 58, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर सी आर्टिकल 58 राष्ट्रपति के चुनाव के लिए क्या क्या योग्यताएँ होती है उसका उल्लेख जो है वो आर्टिकल 58 बताता है। ठीक है, और 52 के बारे में तो पहला क्वेश्चन में पढ़ लिया हूँ कि 58 जो है वो भारत के संविधान के द्वारा बताता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। ठीक है, और 55 और 61 के बारे में आगे का क्वेश्चन मैं पढ़ूंगा। नेक्स्ट देखिए, चलिए उसके पहले आप लोगों को एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन दे दूं कि नोबेल प्राइज़ 2020 का जो विजेता है उसका घोषणा तो किया जा चुका है और मैं एक उसका वीडियो अपलोड कर चुका हूं। तो आप लोग अगर वीडियो को नहीं देखें तो आप कमेंट सेक्शन में लिंक है, वहां से वीडियो को देख सकते हैं और आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट से भी जाके वीडियो को देख सकते हैं। तो इस वीडियो की खास बात यह है कि इस वीडियो में जैसे जो सभी नोबेल प्राइज़ विनर के जो नाम हैं, जैसे मान लीजिए मेडिसिन का नोबेल प्राइज़ किसको मिला है, ठीक है, उसका नाम क्या है, तो आपको नाम याद नहीं रखना पड़ेगा, सिर्फ राम याद रखेंगे। ठीक है, तो इसी के आधार ट्रिक से आपको मेडिसिन का नोबेल किसको किसको मिला है वो आपको बता सकिएगा। जैसे यहाँ पे लास्ट में एम है, ठीक है, एम से मेडिसिन हो गया, और ठीक है, तो मेडिसिन का नोबेल किसको मिला है, तो राम को मिला है। तो वो राम का जो डिटेल है, फुल फॉर्म क्या होगा, वो मैं वहाँ के वीडियो में बताया हूँ, इसलिए आप लोग उस वीडियो को देख लें, आप लोग आसानी से सभी का नाम याद रख सकेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि रामनाथ कोविंद कितने नंबर के राष्ट्रपति हैं। ठीक है, यानी उनका क्रमांक पूछा गया है, व्यक्ति के तौर पे वे कितने क्रमांक में राष्ट्रपति बने हैं। ठीक है, तो वो हो जाएगा right answer option number B, यानी चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति जो हैं वो रामनाथ कोविंद हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट पूछा गया है कि राष्ट्रपति का को नियुक्त कौन करता है। तो राष्ट्रपति का नियुक्त का ये मतलब नहीं है कि वो जिसको चाहे नियुक्त कर सकते हैं। ठीक है, यानी निर्वाचित होने के बाद जो है उनको नियुक्ति पत्र दिया जाता है, यानी शपथ दिलाया जाता है, किसके द्वारा दिलाया जाता है। तो इसका right answer option number B, ठीक है, यानी भारत के मुख्य न्यायाधीश जो है राष्ट्रपति को नियुक्त करते हैं। अब यहाँ नियुक्ति की बात है तो देखिए इसमें नियुक्ति में कौन-कौन भाग लेता है। ठीक है, तो देखिए निर्वाचन में कौन-कौन भाग लेता है राष्ट्रपति के निर्वाचन में। तो देखिए संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, दिल्ली पांडिचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। तो यहाँ ध्यान, ध्यान देने वाली बात है कि जितने भी मनोनीत सदस्य हैं वो भाग नहीं लेते हैं, सिर्फ निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। तो इसका right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब देखिए यहाँ पे निर्वाचन का बात था, तो यहाँ पे हुआ कि राष्ट्रपति के चुनाव का उल्लेख जो है वो किस अनुच्छेद में किया गया है। ठीक है, यानी राष्ट्रपति के का जो निर्वाचन होता है उसका उल्लेख किस आर्टिकल के द्वारा किया गया है। तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी आर्टिकल 54 जो है यह बताता है कि राष्ट्रपति के चुनाव में कौन-कौन भाग लेगा। यानी जो पिछला क्वेश्चन में बताया हूँ उसके बारे में जो उल्लेख है वो आर्टिकल 54 में है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति के चुनाव का तरीका का उल्लेख, ठीक है। तो देखिए वहाँ पे पिछला क्वेश्चन था राष्ट्रपति के चुनाव का उल्लेख किस आर्टिकल में है, तो 54 था। यहाँ पे पूछा गया है कि राष्ट्रपति का चुनाव का तरीका यानी किस आधार पे किया जाएगा और किसका मत का वैल्यू कितना होगा, उसका उल्लेख जो है वो आर्टिकल 55 बताता है, यानी इसका right answer option number C, ठीक है। तो देखिए ये इसके बारे में यहाँ पे समझ समझना है आप लोगों को कि जैसे मान लीजिए एक विधायक का मत निकालना है, ठीक है, तो उसमें होता है कि राज्य की कुल जनसंख्या और डिवाइडेड राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित कुल सदस्य into one by one thousand का इक्वल टू एक विधायक का मत मूल्य निकलता है, ठीक है। यानी सभी स्टेट के सभी एमएलए का जो मत का वैल्यू होगा वो अलग अलग होगा, समझ गए। और अगला था कि एक संसद सदस्य के मतों का मूल्य, तो सभी राज्यों के विधायकों का मतों का मूल्य और संसद के निर्वाचित सदस्यों का कुल मूल्य इक्वल टू वन एमपी का मतों का मूल्य होगा, यानी सभी एमपी का मूल्य जो है वो सेम होगा, ठीक है। लेकिन एक विधायक का मत का मूल्य जो है वो अलग अलग होगा, यानी एक स्टेट का अलग होगा, दूसरे स्टेट का अलग होगा, ठीक है। तो ये जो है आर्टिकल 55 बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन कौन भाग नहीं लेता है। तो देखिए इसी के बारे में मैं आप लोगों को शुरू में बोला था कि आपको एकदम लिंक करके बताऊंगा ताकि आप लोग क्वेश्चन को आसानी से याद रख सकें। तो देखिए निर्वाचन की जब बात हुई थी तो सबसे पहले था कि इसका योग्यता और इसमें कौन कौन भाग लेता है और इसमें कैसे चुनाव होता है, किस आधार पे होता है, तो सारा हो गया। अब अगला क्वेश्चन बनता है कि निर्वाचन में कौन कौन भाग नहीं लेता। तो देखिए निर्वाचन में जो भाग लेने वाला था वो था सिर्फ निर्वाचित सदस्य, ठीक है, और भाग नहीं लेने वाला जो था वो क्या था, मनोनीत सदस्य, यानी सदन के, संसद के दोनों सदन यानी लोकसभा राज्यसभा के जो मनोनीत सदस्य है वो भाग नहीं लेते हैं, राज्य के विधानसभाओं का जो मनोनीत सदस्य वो भी भाग नहीं लेते हैं, और दिल्ली पांडिचेरी विधानसभाओं के भी मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते हैं। यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option number D. Next question देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया कि राष्ट्रपति चुनाव से संबंधित सभी विवादों की जांच व फैसले कौन करता है। तो देखिए अब चुनाव हो जाएगा, अब तो उसके बाद किसी किसी चुनाव में जैसे मान लीजिए कुछ विवाद हो गया, ठीक है, तो उसका जांच करने का अधिकार और उस पर फैसला सुनाने का अधिकार किसके पास है, संसद के पास, उपराष्ट्रपति के पास, प्रधानमंत्री के पास या सुप्रीम कोर्ट के पास। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी सुप्रीम कोर्ट के पास यह अधिकार होता है कि वो राष्ट्रपति के चुनाव में संबंधित जितने भी विवाद हो उसकी जांच करे और उसके बारे में फैसला दे, ठीक है, और ये जो फैसला दे देंगे वो अंतिम फैसला होगा।
तो चलिए अब इसके बारे में पढ़ते हैं इसका आर्टिकल। तो राष्ट्रपति के चुनाव के संबंधित सभी मामलों का निपटारा जो है वो सुप्रीम कोर्ट करता है, वो हम लोग पढ़ चुके हैं। तो इसका उल्लेख जो है वो किस आर्टिकल में किया गया है ये हम लोगों को बताना है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी आर्टिकल 71 बताता है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो राष्ट्रपति से संबंधित जितने भी विवाद हो चुनाव में उसका निपटारा और उस पर फैसला जो है वो सुप्रीम कोर्ट देगा, वो आर्टिकल 71 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति के को पद की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है। तो इसके बारे में मैं बता चुका हूँ कि भारत के मुख्य न्यायाधीश जो हैं वो राष्ट्रपति को शपथ दिलाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया कि राष्ट्रपति द्वारा शपथ, देखिए अब शपथ की बात आई तो अब शपथ का उल्लेख किस आर्टिकल में किया गया है, ठीक है। तो मैं इसी के बारे में शुरू में वीडियो में बोला हूँ कि आप लोगों को एकदम ऐसा लिंक करके बताऊंगा कि आप लोग अगर एक बार ध्यान से वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो ये आपको रट्टा मारने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो यदि आप लोगों को सही में लग रहा हो कि मैं समझाने में आप लोगों को कामयाब हो रहा हूँ तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो इससे क्या होगा कि मैं आगे का भी जो वीडियो है वो आप लोगों को बताऊंगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी आर्टिकल 60 जो है वो राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण के बारे में बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है, ठीक है। तो देखिए फिर राष्ट्रपति का शुरू में चुनाव हुआ, फिर वो कौन भाग लेगा कौन नहीं लेगा, किस आधार पे होगा, ठीक है, ये हो गया। और कौन शपथ दिलाएगा, किस आधार पे शपथ होगा, सारा चीज़ होने के बाद अब कितना कार्यकाल कितना होगा, ठीक है। यानी एकदम शुरू से स्टार्ट करके आपको लास्ट तक बताऊंगा, एक भी क्वेश्चन इससे ज़्यादा आगे नहीं छूटने वाला है। तो राष्ट्रपति का कार्यकाल का जो उल्लेख, सॉरी, कार्यकाल का कितने वर्ष का होता है वो 5 वर्ष का होता है, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये, ठीक है। तो देखिए राष्ट्रपति का कार्यकाल जो है वो 5 साल का होता है, ठीक है, लेकिन जब तक इनका उत्तराधिकारी पद को ग्रहण नहीं करे, यानी यदि 5 साल होने के बाद अगर राष्ट्रपति जो है इनका उत्तराधिकारी नहीं आए तो उसके बाद भी ये, उसके उपरांत तक भी ये राष्ट्रपति बने रहेंगे, ठीक है। अब इसका उल्लेख देखिए कि राष्ट्रपति का कार्यकाल जो का उल्लेख किस आर्टिकल में किया गया है। तो राष्ट्रपति जो है कितना दिन तक कार्य करेंगे, इनका कार्यकाल कितना होता है, और कार्यकाल पूरा होने के बाद यानी 5 साल पूरा होने के बाद वो कब तक राष्ट्रपति बने रह सकते हैं, तो इसका जो उल्लेख है वो आर्टिकल 59 में बताया गया है, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट पूछा गया है कि राष्ट्रपति पर संविधान के उल्लंघन करने पर महाभियोग चलाकर हटाया जा सकता है, तो वो किसके द्वारा महाभियोग लगाया जाता है, ठीक है। तो देखिए ऑप्शन है प्रधानमंत्री, लोकसभा स्पीकर, संसद या सुप्रीम कोर्ट। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी राष्ट्रपति पर संविधान का उल्लंघन करने पर महाभियोग जो है वो संसद द्वारा चलाया जाता है, यानी इसका right answer option number C.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति पर महाभियोग जो चलाया जाएगा उसका उल्लेख किस आर्टिकल में किया गया है, यानी किस आर्टिकल में यह बताया गया है कि राष्ट्रपति पर महाभियोग संसद द्वारा चलाया जाएगा। तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी आर्टिकल 61 जो है वो राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने, महाभियोग की प्रक्रिया के बारे में बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति के महाभियोग में कौन-कौन भाग लेगा। ठीक है, तो देखिए दोनों सदनों के नामांकित सदस्य, विधानसभाओं के नामांकित सदस्य, दिल्ली पांडिचेरी के नामांकित सदस्य या उपयुक्त सभी। तो देखिए राष्ट्रपति के निर्वाचन में जो है वो दोनों सदन के निर्वाचित सदस्य और विधानसभाओं के निर्वाचित और दिल्ली पांडिचेरी विधानसभा के निर्वाचित, यानी सिर्फ निर्वाचित सदस्य भाग लेते थे। ठीक है, लेकिन इसमें जो है महाभियोग में वो विधानसभाओं के ना तो निर्वाचित ना तो मनोनीत वो भाग नहीं लेते हैं, यानी इसमें जो सिर्फ है दोनों सदन यानी लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य और मनोनीत सदस्य यानी नामांकित सदस्य भाग लेते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट पूछा गया है कि कौन भाग महाभियोग में कौन भाग नहीं ले लेता है। ठीक है, तो देखिए कौन भाग लेता है, तो ऑप्शन ए नंबर जो था वो भाग लेता था और बी सी सेम ऑप्शन है तो बी सी जो है वो भाग नहीं लेता, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया कि राष्ट्रपति का पद रिक्त होने पर कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कौन कार्य करता है। तो देखिए राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए तो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में जो है वो उपराष्ट्रपति कार्य करते हैं, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखिए, अब नेक्स्ट में पूछा गया है कि उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं तो किस आधार पे करते हैं, यानी किस आर्टिकल के आधार पे वो करते हैं, तो उसका उल्लेख किस आर्टिकल में किया गया है। तो इसका right answer option number D हो जाएगा, यानी आर्टिकल 65 के द्वारा उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति का पद रिक्त होने पर कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में उपराष्ट्रपति कार्य करता है। इसके इतना यहाँ तक हम लोग पिछला क्वेश्चन पढ़ चुके हैं। आगे इसमें ऐड किया गया है कि यदि उपराष्ट्रपति का भी पद रिक्त पद रिक्त हो जाए तब कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कौन कार्य करेगा। उस टाइम जो है भारत के मुख्य न्यायाधीश यानी सी जे आई जो है वो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश का नाम बताइए जिन्होंने कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी जस्टिस एम हिदायतुल्ला जो है वो प्रथम सी जे आई हैं जो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किए थे। ठीक है, तो देखिए ये जो है 69 में जब डॉक्टर जाकिर हुसैन का अपने कार्यकाल के दौरान उनका निधन हो गया तो उस टाइम तत्कालिक जो उपराष्ट्रपति थे वो वी वी गिरी थे, ठीक है। तो वो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किए, लेकिन जब उपराष्ट्रपति वी वी गिरी जो है राष्ट्रपति चुनाव में भाग लेने के लिए उनको त्यागपत्र देना पड़ा, तो उस टाइम पहली बार सी जे I am Hidayatullah जो है वो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति का पद रिक्त होने की तिथि से कितने महीने के भीतर चुनाव कराना चाहिए, ठीक है। तो देखिए, मान लो राष्ट्रपति का पद रिक्त हो गया तो उसका कार्यवाहक कौन-कौन होगा ये हम लोग बता चुके हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या बनता है उसके बाद कि अगर राष्ट्रपति का पद रिक्त हो गया तो कितना दिन तक रिक्त रहेगा, ठीक है, ये बताना है। तो वो right answer option number D, यानी छः महीना से ज़्यादा नहीं हो सकता, यानी छः महीने के अंदर आपको चुनाव कराना पड़ेगा। तो अब देखिए, अब इसका उल्लेख किस आर्टिकल में है ये पढ़ेंगे। तो देखिए, राष्ट्रपति पद की रिक्त को पूर्ति के लिए चुनाव कराने का जो टाइम होता है, जो हम छः महीना पढ़े पिछला क्वेश्चन में, तो वो किस आर्टिकल में उसके बारे में उल्लेख किया गया है। तो इसका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी आर्टिकल 62 जो है वो यह बताता है कि राष्ट्रपति का जो है चुनाव कितने अंदर दिनों के अंदर हो जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि प्रथम राष्ट्रपति का नाम बताइए जिनका निधन उनके कार्यकाल के दौरान हुई थी। तो मैं इसके बारे में बता चुका हूँ, डॉक्टर जाकिर हुसैन 1969 में, 1969 में इनकी निधन उनके कार्यकाल के दौरान हुई। फिर वीवी गिरी उन उपराष्ट्रपति जो थे वो बने कार्यवाहक राष्ट्रपति, और जब वो चुनाव में भाग लेने गए और त्यागपत्र देना पड़ा तो प्रथम सीजेआई जो है एम हिदायतुल्ला वो वो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे जिनका निर्वाचन निर्विरोध हुआ था। तो निर्विरोध निर्वाचित होने वाले फर्स्ट जो राष्ट्रपति थे वो थे नीलम संजीव रेड्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया कि भारत में एक व्यक्ति कितने बार राष्ट्रपति पद पर निर्वाचित हो सकते हैं। तो इस भारत में जो है इसकी कोई सीमा नहीं है, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी एक व्यक्ति जितनी बार चाहे राष्ट्रपति पद पर निर्वाचित हो सकते हैं। जबकि अमेरिका में जो है एक व्यक्ति सिर्फ दो ही बार राष्ट्रपति पद पर निर्वाचित हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति का वेतन कितना होता है। तो राष्ट्रपति का वर्तमान में वेतन जो है वो डी यानी पाँच लाख है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत के सैन्य बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है। तो भारत के सैन्य बलों का सर्वोच्च सेनापति जो है वो राष्ट्रपति होते हैं, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि भारत राज्य का प्रमुख कौन होता है? ठीक है, तो भारत राज्य का प्रमुख जो है वो राष्ट्रपति होते हैं, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रीय आपातकाल किस अनुच्छेद द्वारा लागू किया जाता है? तो राष्ट्रीय आपातकाल जो है वो आर्टिकल 352 यानी तीन सौ बावन के द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जाता है। ठीक है, और ये पहली बार जो है वो इंदिरा गांधी सरकार द्वारा लगाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है वित्तीय आपातकाल किस अनुच्छेद द्वारा लगा लागू किया जाता है? तो वित्तीय आपातकाल जो है वो 360 यानी 360 के द्वारा लगाया जाता है। ठीक है, और राष्ट्रीय आपातकाल यानी नेशनल इमरजेंसी जो है वो तीन सौ बावन, ये बता दिया मैं पिछला क्वेश्चन में, और इकोनॉमिकल इमरजेंसी जो है वो 360 के द्वारा लगाया जाता है। और एक और इमरजेंसी है राष्ट्रपति शासन, यानी राष्ट्र राज्यों में राष्ट्रपति शासन का जो है वो किस अनुच्छेद द्वारा लागू किया जाता है? तो वो है इसका right answer option number B, यानी आर्टिकल 356 जो है वो उसके द्वारा राज्यों में जो है राष्ट्रपति शासन लगता है, वो आर्टिकल 356 बताता है। ठीक, तो इससे रिलेटेड एक कोई इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूँ, यदि आप लोगों को पता है तो आप वीडियो को पॉज करके कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें, और यदि नहीं पता है तो मैं आप लोगों को वीडियो का लास्ट होते होते उसको बता दूंगा। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि लोकसभा को विघटित कौन कर सकता है? तो लोकसभा का विघटन जो है वो राष्ट्रपति कर सकते हैं, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश कब जारी किया जा सकता है? तो आर्टिकल 123 द्वारा राष्ट्रपति जो है वो अध्यादेश ला सकते हैं। ठीक है, तो इसमें पूछा गया है कि राष्ट्रपति अध्यादेश जो है वो कब जारी कर सकते हैं? जब दोनों सदन सत्र चल रहा हो, यानी लोकसभा का भी सत्र चल रहा हो और राज्यसभा के भी सत्र चल रहा हो, या जब दोनों अथवा किसी एक सदन का सत्र न चल रहा हो। तो ऑप्शन नंबर सी, ये और दो दोनों या नन ऑफ this. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी जब दोनों सदन यानी राज्यसभा और लोकसभा का सत्र नहीं चल रहा हो या कम से कम एक सदन का सत्र न, न चल रहा हो, राष्ट्रपति तब तब अध्यादेश ला सकते हैं। और जब दोनों सदन चलता है तो राष्ट्रपति अध्यादेश नहीं ला सकते हैं। तो देखिए अब अध्यादेश की बात हुई, तो अध्यादेश जो है वो किस आर्टिकल के द्वारा होता है? तो राष्ट्रपति जो अध्यादेश जारी करते हैं तो इसकी शक्ति का जो उल्लेख है वो किस आर्टिकल में किया गया है? तो आर्टिकल 123 यानी आर्टिकल 123 द्वारा राष्ट्रपति अध्यादेश लाते हैं। और अध्यादेश जब लाते हैं तो टाइम कैसा होना चाहिए, मतलब सत्र कौन सा सत्र चलना चाहिए या नहीं चलना चाहिए, तो उसके बारे में पिछला क्वेश्चन में बता चुका हूँ।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति का अनुच्छेद, शक्ति का उल्लेख जो है वो किस अनुच्छेद में किया गया है। तो राष्ट्रपति जो है वो क्षमादान करने की शक्ति होता है उनके पास, तो किस किस अनुच्छेद के द्वारा यानी किस आर्टिकल द्वारा उस शक्ति को बताया गया है, यानी आर्टिकल 72 में राष्ट्रपति के क्षमा क्षमादान की शक्ति के बारे में उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है सर्वोच्च न्यायालय से सलाह लेने की शक्ति किसके पास होता है। तो सर्वोच्च न्यायालय से सलाह लेने की शक्ति जो है वो राष्ट्रपति के पास होता है, यानी इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। अब अगला क्वेश्चन होगा कि सर्वोच्च न्यायालय से सलाह तो राष्ट्रपति लेते हैं, लेकिन किस आर्टिकल के आधार पे सलाह लेते हैं। तो देखिए राष्ट्रपति का सर्वोच्च न्यायालय से सलाह लेने की शक्ति का उल्लेख किस आर्टिकल में किया गया है। तो आर्टिकल वन, आर्टिकल जो है वो हो जाएगा वन फोर्टी थ्री, ठीक है, यानी वन फोर थ्री आर्टिकल जो है वो सर्वोच्च न्यायालय से सलाह लेने की शक्ति राष्ट्रपति के पास होता है, वो आर्टिकल वन फोर्टी थ्री बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब वीटो शक्ति के बारे में पूछा जा रहा है। तो राष्ट्रपति के उस वीटो शक्ति को क्या कहते हैं जब वह विधेयक पर न तो कोई सहमति देता है, न अस्वीकृति करता है और न ही लौटाता है, परंतु एक अनिश्चित काल के लिए विधेयक को लंबित कर देता है। तो जब वह विधेयक, किसी विधेयक को, जैसे कि कोई भी विधेयक जो है वो लोकसभा और राज्यसभा से पारित होकर राष्ट्रपति के पास आता है, ठीक है, और अगर उसमें राष्ट्रपति अपना सहमति दे देते हैं तो वो विधेयक जो है वो कानून बन जाता है, ठीक है। लेकिन यदि राष्ट्रपति उस विधेयक को पर न तो कोई सहमति देगा और न ही अस्वीकृत करेगा और न ही लौटाएगा, परंतु उसको एक अनिश्चित काल के लिए लंबित कर देगा, तो यह विधे यह वीटो शक्ति जो है इसका क्या नाम है। तो इस, इस वीटो शक्ति को पॉकेट वीटो शक्ति बोला जाता है, यानी रा, राष्ट्रपति का पॉकेट वीटो शक्ति जो है वो यह बताता है कि वह विधेयक को न तो सहमति देगा, न तो अस्वीकृत करेगा और न ही लौटाएगा, परंतु एक अनिश्चित काल के लिए विधेयक को लंबित कर देगा। नेक्स्ट विधेयक वीटो शक्ति देखिए, नेक्स्ट पूछा गया है कि राष्ट्रपति के उस वीटो शक्ति को क्या कहते हैं जब वह किसी विधेयक को संसद के पूर्ण विचार हेतु लौटाता है, ठीक है, जब वह संसद में कोई विधेयक को पूर्ण विचार हेतु लौटाता है, यानी जैसे अभी पिछला क्वेश्चन में बताया कि लोकसभा और राज्यसभा में जब विधेयक पारित हो जाता है तो राष्ट्रपति के पास आता है और राष्ट्रपति यदि यदि उस पर सहमति दे देते हैं तो वो कानून बन जाता है। तो इसमें पूछा गया है कि वो किस वीटो शक्ति में है कि जब वह विधेयक को संसद में पूर्ण विचार हेतु लौटा देता है, तो उसका जो नाम है वो है निलंबनकारी वीटो, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और इस वीटो वीटो में बताया गया है कि यदि संसद द्वारा फिर से बिना कुछ कोई संशोधन किए, ठीक है, उस विधेयक को पुनः राष्ट्रपति के पास भेज देता है तो उस, उस इस बार जो है राष्ट्रपति जो है उसको अस्वीकृत या लौटा नहीं सकता है।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति की उस वीटो शक्ति को क्या कहते हैं जिसमें वह संसद द्वारा पारित किसी विधेयक को अपने पास सुरक्षित रखता है। तो जब वह राष्ट्रपति द्वारा विधेयक पारित पारित सॉरी संसद द्वारा पारित विधेयक को जब राष्ट्रपति अपने पास सुरक्षित रखते हैं तो उसको जो है आत्यंतिक वीटो कहते हैं। यानी इसका राइट आंसर होगा option number C, pocket veto और निलंबनकारी वीटो के बारे में पढ़ चुके हैं और इस क्वेश्चन में आत्यंतिक वीटो था, ठीक है। तो ये जो है राष्ट्रपति के पास तीन वीटो पावर होता है, आप लोगों को याद रखना है, ये एग्जाम में पूछा जाता है। अब देखिए, सबसे पहले राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लगाया गया था? तो मैं इसके बारे में पिछला पीछे क्वेश्चन पूछा था, यदि आप लोग नहीं बता पाएँ तो देखिए सबसे पहले जो है वो पंजाब में राष्ट्रपति शासन लगा था और ये 1951 में लगा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि सबसे अधिक बार राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लगाया गया है? तो सबसे अधिक बार राष्ट्रपति शासन मिजोरम और उत्तर प्रदेश, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। दोनों में अभी तक दस दस बार राष्ट्रपति शासन लग चुका है। तो पिछला क्वेश्चन हम लोग पढ़े हैं कि राज्य में जो राष्ट्रपति शासन लगता है वो किस आर्टिकल के आधार पर लगता है, यानी three fifty six sorry three three fifty six के आधार पर जो है वो दस दस बार राष्ट्रपति शासन मिजोरम में और उत्तर प्रदेश में लग चुका है, जो कि सबसे अधिक बार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन है? तो मीरा कुमार जो हैं वो प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे, सरोजनी नायडू प्रथम राज्यपाल थे, महिला राज्यपाल और महिला लोकसभा अध्यक्ष, और प्रतिभा पाटिल जो है वो प्रथम महिला राष्ट्रपति थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है संसद के संयुक्त अधिवेशन को कौन बुला सकता है? तो संसद के संयुक्त अधिवेशन को राष्ट्रपति बुला सकता है, यानी इसका राइट आंसर होगा option number C. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि प्रत्येक नए चुनाव के बाद प्रत्येक वर्ष संसद के प्रथम अधिवेशन को कौन संबोधित करता है? तो प्रत्येक नए चुनाव के बाद प्रत्येक वर्ष संसद के प्रथम अधिवेशन को राष्ट्रपति संबोधित करता है, यानी इसका राइट आंसर होगा option number D. Next question पर देखिए, नेक्स्ट पूछा गया है केंद्रीय बजट को संसद के समक्ष कौन रखता है? तो केंद्रीय बजट को संसद के समक्ष राष्ट्रपति रखते हैं, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि अंतर्राष्ट्रीय संधि और समझौते किसके नाम पे किया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय संधि और समझौते जो है वो राष्ट्रपति के नाम पे होता है, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति भवन का निर्माण कब हुआ? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी राष्ट्रपति भवन का निर्माण जो है वो उन्नीस सौ उनतीस को हुआ और ये 1912 में बनने की स्टार्ट शुरुआत हुआ था और 17 साल बाद उन्नीस सौ उनतीस को ये बन के तैयार हुआ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति भवन का पुराना नाम क्या था? Victoria House, Elizabeth House, Viceroy House या इनमें से कोई नहीं। तो राष्ट्रपति भवन का जो नाम 1950 यानी 1950 से राष्ट्रपति भवन का पहले जो है नाम वायसराय हाउस था, ठीक है, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। और 1950 के बाद से इसको राष्ट्रपति भवन बोला जाने लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति भवन का वास्तुकार कौन था? तो राष्ट्रपति भवन का वास्तुकार था एडविन लेट लेटियर लुटियंस, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये, ठीक है, एडविन लेटियर लुटियंस जो है वो राष्ट्रपति भवन के वास्तुकार थे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है राष्ट्रपति भवन दिल्ली के किस क्षेत्र में स्थित है? प्रगति मैदान क्षेत्र में, कॉनॉट प्लेस में या रायसीना हिल्स में? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, यानी राष्ट्रपति भवन जो दिल्ली में है वो दिल्ली के रायसीना हिल्स क्षेत्र में है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि भारत का राष्ट्रपति भारत का राष्ट्रपति किसका एक अभिन्न अंग होता है? ठीक है, तो भारत का राष्ट्रपति जो है वो संसद का एक अभिन्न अंग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे देता है? तो राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र जो है वो उपराष्ट्रपति को देता है, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। ये हम लोग का आज का लास्ट क्वेश्चन था, और यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा और आप लोग इसको आसानी से समझ पाए होंगे और मैं इसको लिंक करके अगर आप लोगों को बता पाया हूँ और आप लोग समझ पाए हैं तो आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करें और वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर करें और आप कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा, और यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।